हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rojgar Malik चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए किसान आंदोलन एवं किसान सभा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आए हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आपका पहला क्वेश्चन है, आपका पहला क्वेश्चन है, भारतवर्ष का सर्वप्रथम किसान आंदोलन कौन सा था? चंपारण, बारदोली, बेगू या बिजोलिया? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, बिजोलिया। भारतवर्ष का सर्वप्रथम किसान आंदोलन बिजोलिया आंदोलन था। बिजोलिया आंदोलन का नेतृत्व वर्ष 1913 में साधु सीताराम दास ने किया था तथा वर्ष 1915 में विजय सिंह पथिक इस आंदोलन से जुड़े थे। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। निम्न में से कौन फरवरी 1918 में स्थापित यूपी किसान सभा की स्थापना से संबद्ध नहीं था? इंद्र नारायण द्विवेदी, गौरीशंकर मिश्र, जवाहरलाल नेहरू, मदन मोहन मालवीय। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, जवाहरलाल नेहरू। अवध में होम रूल लीग आंदोलन के कार्यकर्ता काफी सक्रिय थे। इन्होंने किसानों को संगठित करना शुरू किया। संगठन को नाम दिया गया किसान सभा। फरवरी 1918 में इंद्रनारायण द्विवेदी, गौरीशंकर मिश्र और मदन मोहन मालवीय के प्रयासों से यूपी किसान सभा की स्थापना की गई थी। तो दोस्तों, इन तीनों के प्रयासों से यूपी किसान सभा की स्थापना की गई थी। जवाहरलाल नेहरू इससे संबंधित नहीं थे। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन। नाई धोबी बंद सामाजिक बायकॉट का एक स्वरूप था जो 1919 में किसानों द्वारा प्रतापगढ़ जिले में चलाया गया था। साधुओं द्वारा चलाया गया आंदोलन जिसमें निम्न जाति के लोगों का उद्धार हो सके, जमींदारों द्वारा गांव की निम्न जातियों के विरुद्ध उठाया गया कदम, निम्न जातियों द्वारा ठेकेदारों के विरुद्ध उठाया गया आंदोलन। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, किसानों द्वारा प्रतापगढ़ जिले में चलाया गया था। वर्ष 1919 के अंतिम दिनों में किसानों का संगठित विद्रोह खुलकर सामने आया। अवध के प्रतापगढ़ जिले में एक जागीर में नाई धोबी बंद सामाजिक बहिष्कार एवं संगठित कार्रवाई की पहली घटना थी। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। वह प्रदेश कौन सा था जहां बाबा रामचंद्र ने किसानों को संगठित किया था? अवध, बिहार, बंगाल या आंध्र? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, अवध। दोस्तों, अवध के प्रतापगढ़ जिले में संगठित किया गया था, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच। 1930 के दशक में देश के विभिन्न भागों में भिन्न भिन्न नेताओं द्वारा किसान आंदोलन चलाए गए थे, उनके प्रभाव क्षेत्रों से सुमेलित कीजिए। सहजानंद सरस्वती बिहार की प्रांतीय किसान सभा से संबंधित थे, तो आपका हो जाएगा तीन। खुदाई खिदमतगार एन डब्ल्यू एफ पी से संबंधित थे, चार। स्वामी दयानंद हैदराबाद से तथा अब्दुल हमीद खान दक्षिणी असम से संबंधित, तो आपका हो जाएगा वन टू। तो चौंतीस बारह आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छः। इनमें से कौन 1930 के दशक में किसान सभा आंदोलन के सक्रिय रूप से जुड़े थे? स्वामी विद्यानंद, स्वामी सहजानंद, बाबा रामानंद, सरदार पटेल।
आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, स्वामी सहजानंद। 1930 के दशक में किसान सभा आंदोलन से स्वामी सहजानंद सरस्वती सक्रिय रूप से जुड़े थे। बिहार किसान सभा का गठन इन्होंने ही किया था तथा अप्रैल 1936 में लखनऊ में संपन्न प्रथम अखिल भारतीय किसान सम्मेलन का अध्यक्ष इन्हीं को चुना गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात, अवध के एका आंदोलन का उद्देश्य क्या था? सरकार को लगान देना बंद करना, जमींदारों के अधिकारों की रक्षा करना, सत्याग्रह की समाप्ति या लगान का नगद में परिवर्तन। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, लगान का नगद में परिवर्तन। एका आंदोलन में सरकार को लगान देना बंद नहीं किया गया, बल्कि आंदोलनकारियों की प्रमुख मांग थी बढ़ती महंगाई के कारण लगान को नगद में रूपांतरण किया जाए। इसको याद रखेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ, बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किसने किया था? स्वामी सहजानंद सरस्वती, रामसुंदर सिंह, गंगा शरण सिन्हा, रामचंद्र मिश्रा, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, स्वामी सहजानंद सरस्वती। बिहार में किसान आंदोलन की शुरुआत स्वामी सहजानंद सरस्वती के नेतृत्व में हुई। सहजानंद सरस्वती ने वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में बिहार प्रांतीय किसान सभा की स्थापना की। इस सभा का विस्तार बिहार के गांवों में करने में उन्हें कार्यानंद शर्मा, राहुल सांकृत्यायन, पंचानन शर्मा, मृदुनंद शर्मा आदि वामपंथी नेताओं का सहयोग मिला। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ, स्वामी सहजानंद निम्न में से किससे संबंधित थे? बिहार में जनजातीय आंदोलन से, बिहार में मजदूर आंदोलन से, बिहार में किसान आंदोलन से, बिहार में जातीय आंदोलन से, कोई नहीं या एक से अधिक। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, बिहार में किसान आंदोलन से। सेम क्वेश्चन है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस, अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? Swami Sahajanand, Indulal Yagnik, N N Ranga, P C Joshi. तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, स्वामी सहजानंद। अप्रैल 1936 में लखनऊ में अखिल भारतीय किसान कांग्रेस की स्थापना हुई, जिसका नाम बदलकर अखिल भारतीय किसान सभा कर दिया गया। बिहार में प्रांतीय किसान सभा के संस्थापक स्वामी सहजानंद सरस्वती इसके अध्यक्ष और आंध्र में किसान आंदोलन के अगुवा के अगुवा तथा कृषि क्षेत्र की समस्याओं के विद्वान एन जी रंगा इसके महासचिव चुने गए। फैजपुर में कांग्रेस सत्र के साथ अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का भी दूसरा सत्र चला, जिसकी अध्यक्षता एन जी रंगा ने की थी। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, 1936 में लखनऊ में अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अध्यक्ष कौन चुना गया? Ranga, E M S Namboodiripad, Swami Sahajanand Saraswati, Acharya Narendra Dev, कोई नहीं या एक से अधिक। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, स्वामी सहजानंद सरस्वती।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह। लखनऊ में स्थापित अखिल भारतीय किसान कांग्रेस के महासचिव के रूप में निम्नलिखित में से किसे चुना गया था? स्वामी सहजानंद, एन जी रंगा, इंदुलाल याज्ञिक या राम मनोहर लोहिया? आपका सही उत्तर हो जाएगा option B, N G Ranga. दोस्तों, एन जी रंगा महासचिव चुने गए थे और स्वामी सहजानंद जो है इसके प्रथम अध्यक्ष चुने गए थे। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का गठन किया गया था 1936 में, उन्नीस सौ उनतालीस में, 1942 में, 1945 में से कोई नहीं या एक से अधिक। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए 1936 में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह। वह कौन सी जगह थी जहां अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन हुआ था? तो पहला अधिवेशन इलाहाबाद में, कोलकाता में, लखनऊ में या पटना में? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी लखनऊ में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। अखिल भारतीय किसान सभा के संस्थापक अध्यक्ष कौन थे? तो रिपीट क्वेश्चन है, आपका सही उत्तर हो जाएगा स्वामी सहजानंद सरस्वती। क्वेश्चन नंबर सोलह, स्वामी सहजानंद सरस्वती का संबंध था बिहार के जनजातीय आंदोलन से, बिहार के जातीय आंदोलन से, बिहार के किसान आंदोलन से, बिहार के मजदूर आंदोलन से। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी बिहार के किसान आंदोलन से संबंधित थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह। स्वामी सहजानंद सरस्वती ने भूमि और जलमार्ग के राष्ट्रीयकरण की मांग के साथ अखिल भारतीय संयुक्त किसान सभा का गठन कब किया? उनकी मृत्यु के ठीक पहले, बहुत कम उम्र में, 1930 के दशक में, 1920 के दशक में। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए उनकी मृत्यु के ठीक पहले। अखिल भारतीय किसान सभा का गठन स्वामी सहजानंद सरस्वती द्वारा वर्ष 1936 में किया गया था। स्वामी सहजानंद की मृत्यु वर्ष 1950 में हुई थी। स्वामी सहजानंद सरस्वती ने अखिल भारतीय संयुक्त किसान सभा का गठन अपनी मृत्यु के ठीक पहले किया था। इस सभा का उद्देश्य भूमि, जलमार्ग और ऊर्जा के सभी स्रोतों का राष्ट्रीयकरण था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। निम्नलिखित में से किस एक कांग्रेसी नेता ने प्रथम अखिल भारतीय किसान सभा में भाग लिया था? जवाहरलाल नेहरू, एम के गांधी, सुभाष चंद्र बोस, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए जवाहरलाल नेहरू। अखिल भारतीय किसान सभा 1936 को जवाहरलाल नेहरू ने भी संबोधित किया था। इस अधिवेशन में स्वामी सहजानंद सरस्वती को इस सभा का अध्यक्ष और एन जी रंगा को महासचिव चुना गया था। इसको याद रखेंगे, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भी इसमें भाग लिया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। इनमें से कौन बिहार में किसान आंदोलन के साथ जुड़े थे? Doctor Rajendra Prasad, C R Das, Motilal Nehru या भगत सिंह? आपका सही उत्तर हो जाएगा option A doctor Rajendra Prasad.
डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बिहार में किसान आंदोलन से जुड़े थे। ये संविधान सभा के अध्यक्ष थे। संविधान लागू होने के बाद वे भारत के प्रथम राष्ट्रपति बने थे। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट को सही उत्तर चुनिए। बारदोली सत्याग्रह की स्थापना सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की थी तो दो हो जाएगा। भारतीय किसान संस्थान की स्थापना एनजी रंगा ने की थी तो चार हो जाएगा। बंगाल प्रजा पार्टी की स्थापना फजल हक ने की थी तो तीन हो जाएगा। बकास्त संघर्ष स्वामी श्रद्धानंद सरस्वती से संबंधित है तो हो जाएगा एक, तो चौबीस इकतीस आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। वर्ष 1928 में सूरत जिले में बारदोली तालुके में गांधीवादी आंदोलन और सत्याग्रह को पर्याप्त सफलता मिली। यहाँ मेहत बंधु सरीखे गांधी जी के अनुयायियों ने 1922 से निरंतर अभियान चला रखा था। वर्ष 1928 में यहाँ कृषक आंदोलन का नेतृत्व वल्लभ भाई पटेल ने किया, जो बारदोली सत्याग्रह के नाम से प्रसिद्ध था। इसी आंदोलन में सफलता के कारण पटेल को बारदोली की महिलाओं ने सरदार की उपाधि प्रदान की। भारतीय किसान संस्थान की स्थापना एनजी रंगा ने की थी। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में फजल हक ने प्रजा पार्टी, जो बाद में बंगाल पार्टी के नाम से बनी, की स्थापना की थी। वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में हुए चुनाव के बाद में इन्होंने बंगाल में मुस्लिम लीग के साथ मिलकर सरकार बनाई। बिहार का वकास्त या स्वयं की खेती की भूमि संघर्ष स्वामी श्रद्धानंद सरस्वती से संबंधित है। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा सेम क्वेश्चन है रिपीट, सरदार वल्लभ भाई पटेल। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बाईस। निम्न में से किस आंदोलन में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई थी? तो बारदोली सत्याग्रह। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी थी? महात्मा गांधी, पंडित नेहरू, मौलाना आजाद या कस्तूरबा गांधी? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए महात्मा गांधी। वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में बारदोली का सफल किसान आंदोलन संपन्न हुआ। बारदोली सत्याग्रह के समय ही यहाँ की महिलाओं की ओर से महात्मा गांधी ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि प्रदान की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। महात्मा गांधी ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि उनकी बड़ी संगठन क्षमता के कारण किस आंदोलन में दी थी? खेड़ा सत्याग्रह में, बारदोली सत्याग्रह में, नमक सत्याग्रह में या व्यक्तिगत सत्याग्रह में? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी बारदोली सत्याग्रह में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस। बंगाल के तिभागा किसान आंदोलन की क्या मांग थी? जमींदारों की हिस्सेदारी को फसल के आधे भाग से कम करके एक तिहाई करना, भूमि का वास्तविक खेतिहर होने के नाते भू स्वामित्व कृषकों को प्रदान करना, जमींदारी प्रथा का उन्मूलन तथा कृषि दासता का अंत, कृषकों के समस्त ऋणों को रद्द करना। आपका सही उत्तर है ऑप्शन ए जमींदारों की हिस्सेदारी को फसल के आधे भाग से कम करके एक तिहाई करना। सितंबर 1946 में बंगाल की प्रांतीय किसान सभा द्वारा तिभागी आंदोलन प्रारंभ किया गया। इस आंदोलन में बर्गादारों या बटाईदारों की मांग थी कि जमींदारों का फसल में हिस्सा आधे भाग से कम करके एक तिहाई किया जाए तथा शेष दो तिहाई हिस्सा बर्गदारों को दिया जाए।
इस आंदोलन से उत्तरी बंगाल के जिले विशेष रूप से प्रभावित हुए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस। भूदान आंदोलन का सर्वप्रथम प्रारंभ किस राज्य में हुआ था? आंध्र प्रदेश में, कर्नाटक में, तमिलनाडु में या उत्तर प्रदेश में? आपका सही उत्तर है ऑप्शन ए, आंध्र प्रदेश में। आचार्य विनोबा भावे द्वारा भूदान आंदोलन का प्रारंभ 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को तत्कालीन आंध्र प्रदेश के तेलंगाना क्षेत्र के पोचमपल्ली ग्राम में किया गया था। इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। आचार्य विनोबा भावे के भूदान आंदोलन के प्रारंभ में निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा एक उससे संबंधित था? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, पोचमपल्ली। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। भूदान आंदोलन की शुरुआत हुई थी उत्तर प्रदेश राज्य में, मध्य प्रदेश राज्य में, आंध्र प्रदेश में या हिमाचल प्रदेश में? तो रिपीट क्वेश्चन है दोस्तों, आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, आंध्र प्रदेश राज्य में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? जयप्रकाश नारायण, जे बी कृपलानी, विनोबा भावे या श्री गुरुजी? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, विनोबा भावे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी है। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो, आगे भी इसी तरह की वीडियो प्राप्त करना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।